आज के इस वीडियो में हम लोग जानेंगे ट्रांसफर ऑफ Property Act के अंदर सेक्शन 58 के बारे में। ये सेक्शन 58 TPA का डील करता है Mortgage के ऊपर। देखिए, पहले थोड़ा सा हम लोग सरल से शब्दों में Mortgage के बारे में समझ लेते हैं, उसके बाद हम लोग इसके सेक्शन के अंदर जाएँगे। देखिए, Mortgage का मतलब क्या होता है कि अगर कोई व्यक्ति अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी को, सपोज डैट कि हम अगर अपनी किसी इमूवेबल प्रॉपर्टी, इमूवेबल प्रॉपर्टी मतलब अचल संपत्ति जैसे मकान, जमीन, आपको दे के आपसे कुछ पैसा उधार ले लें, इस नियति से कि जब मैं आपको ये पैसा वापस कर दूँगा आप मेरी संपत्ति मुझे वापस कर देंगे, इसको बोलते हैं Mortgage। जैसे आपको हमने अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी दे के आपसे कुछ लोन ले लिया, कुछ उधार ले लिया, इसको बोलते हैं Mortgage। ये इमूवेबल प्रॉपर्टी का होगा तो इसको Mortgage कहेंगे। अगर ये मूवेबल प्रॉपर्टी का होगा तो इसको प्लेज बोलते हैं। तो TPA जो है वो डील करता है Mortgage के ऊपर। अब क्योंकि Mortgage भी कई कई तरीके से किया जाता है, जो इसके सेक्शन के अंदर ऑलरेडी बताया गया है कि Mortgage कई कई तरीके के होते हैं, simple Mortgage, Mortgage by conditional sale, English Mortgage, जो अभी हम लोग आगे देखेंगे। तो ऐसा जरूरी भी नहीं है कि हर जगह पे हर Mortgage में हम अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी आपको दें। कुछ जगह पे यह भी हो सकता है कि हम खाली टाइटल डीड आपको डिपॉजिट कर दें। कुछ जगह पे यह भी हो सकता है कि प्रॉपर्टी का कब्जा मेरे ही पास हो, लेकिन हमने उसको स्पेसिफाई कर दिया हो Mortgage डीड में कि इन केस अगर मैं आपका आपको आपका पैसा वापस नहीं करता हूं तो आप सूट फाइल करके कोर्ट में आप या तो मुझसे पैसा वसूल सकते हो या तो उस जमीन या मकान को बिकवा सकते हो। तो ऐसा जरूरी नहीं है कि उसका कब्जा जो है हर केस में आपको हम दे ही दें, उसको बस स्पेसिफाई करना है Mortgage डीड के अंदर कि इस अचल संपत्ति, इस इमूवेबल प्रॉपर्टी के बदले हम आपसे पैसा ले रहे हैं। बस ये होता है Mortgage। देखिए, अब हम लोग इस सेक्शन में आते हैं। अब Mortgage is the transfer of an interest, कि Mortgage जो है ये एक ट्रांसफर ऑफ एन इंटरेस्ट है। इसके अंदर एक व्यक्ति का कुछ इंटरेस्ट ट्रांसफर हो रहा है सामने वाले को। हम आपको अपनी प्रॉपर्टी का मालिक नहीं बना रहे हैं, हम आपको अपना कुछ इंटरेस्ट ट्रांसफर कर रहे हैं प्रॉपर्टी में। जैसे कि हम लोगों ने कई बार पढ़ा है, इसको हमने कई बार कवर किया है कि एक प्रॉपर्टी जो है उसके अंदर bundles of rights and interest होते हैं। जब हम पूरा bundle of rights and interest आपको ट्रांसफर कर देंगे तो समझ लीजिए कंप्लीट ओनरशिप ट्रांसफर होगी, जैसे सेल के केस में, एक्सचेंज के केस में, गिफ्ट के केस में होता है। लेकिन यहाँ पे हम आपको एब्सोल्यूट इंटरेस्ट ट्रांसफर नहीं कर रहे हैं, कुछ इंटरेस्ट जो है अपनी प्रॉपर्टी में आपको ट्रांसफर कर रहे हैं। वो इंटरेस्ट किस नेचर का होगा वो डिपेंड करता है कि हम किस तरह का Mortgage कर रहे हैं, जो इसके अंदर अभी आगे चल के हम लोग पढ़ेंगे कि कौन सा Mortgage कर रहे हैं, उसके ऊपर डिपेंड करता है कि क्या इंटरेस्ट ट्रांसफर हुआ है। प्रॉपर्टी को बेचने का इंटरेस्ट ट्रांसफर हुआ है, जैसे एक एक Mortgage होता है जहां पे आपको प्रॉपर्टी को बेचने का इंटरेस्ट ट्रांसफर हुआ है कि हम पैसा नहीं दे पाए तो आप प्रॉपर्टी को बेच सकते हो। एक तरह का Mortgage ऐसा होता है कि जिसके अंदर हमने आपको प्रॉपर्टी ट्रांसफर कर दिया, आपको कब्जा दे दिया कि आप उसके अंदर जो भी लाभ और बेनिफिट हासिल हो रहा है आप उससे वसूलते रहो।
एक Mortgage ये भी होता है कि हमने आपको टाइटल डीड डिपॉजिट कर दिया, तो डिपेंड करता है कौन सा Mortgage है। तो ये एक ट्रांसफर ऑफ एन इंटरेस्ट होता है। और अगर हम आपके साथ Mortgage करते हैं तो मालिक अभी हम ही हैं उस जमीन के, मॉर्गेजर के पास अभी भी वेस्टेड रिमाइंडर है। आपको सिर्फ हमने आपको उस प्रॉपर्टी को ट्रांसफर करके आपसे पैसा लिया, मालिक हम अभी भी हम ही हैं। A mortgage is the transfer of an interest in specific immovable property. Immovable property के बारे में हम लोगों को पता है कि इमूवेबल प्रॉपर्टी किसे बोलते हैं, TPA के अंदर ऑलरेडी कवर कर चुके हैं। स्पेसिफिक होनी चाहिए, मतलब कि हमें पता होना चाहिए कौन सी इमूवेबल प्रॉपर्टी। जैसे फॉर एग्जांपल मैं, मैं हूँ इलाहाबाद में, मेरे पास एक मकान है, तो मैंने Mortgage डीड के अंदर ये स्पेसिफाई कर दिया कि जो मेरा एक मकान है इलाहाबाद में या जो मेरा मकान है इलाहाबाद में, स्पेसिफिक है, मेरे कई मकान तो है नहीं, एक ही मकान, लेकिन किसी इंसान के पास बहुत सारे लैंड्स और मकान है तो उसको स्पेसिफाई करना पड़ेगा, ये स्पेसिफिक इमूवेबल प्रॉपर्टी, ठीक है, तो वो स्पेसिफिक होनी चाहिए immovable property for the purpose of securing the payment of money. मकसद होता है Mortgage का securing of payment of money, पैसे को सिक्योर करना, ये बेचना नहीं है कि हमने आपको इमूवेबल प्रॉपर्टी दे दी, आपसे पैसा ले लिया, देखने में तो लग रहा है जैसे सेल है ये, भाई आपको हमने अपनी अचल संपत्ति दी, आपसे पैसा ले लिया, देखने में तो लग रहा है कि सेल है, अगर हम पैसा नहीं लौटा पा-, लौटा पाए तो एक तरीके से सेल हो जाएगी फिर तो, देखने में ऐसा ही लग रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। Once a mortgage always a mortgage, कि एक बार हमने Mortgage कर दिया तो इसका नेचर नहीं बदल जाएगा कि अगर हम पैसा नहीं दे पाए तो आप उसको सेल में कन्वर्ट कर लोगे। वो अभी आगे चल के हम लोग कवर करेंगे। इसका मकसद क्या होता है, securing the payment of money, advance और टू बी एडवांस। आपने हो सकता है कि आपसे हमने पहले ही पैसा लिया हो, पहले ही पैसा हम ले चुके हों और हमने बाद में आपको अपनी अचल संपत्ति जो है दी, और या ये भी हो सकता है कि आपसे फ्यूचर में हम कोई पैसा लें, ठीक है, तो वो एडवांस भी हो सकता है या to be advance by way of loan. Loan ही लिया जाता है ना, आपसे हम लोन ले रहे हैं और आपको अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी दे रहे हैं। अब एन एग्जिस्टिंग और फ्यूचर डेट भी हो सकती है। अगर मान लीजिए कि कोई ऑलरेडी उधार है जो मुझे आपको लौटाना है, कोई ऑलरेडी पैसा उधार है मेरे ऊपर जो मुझे आपको लौटाना है, उसको सिक्योर करने के लिए भी कोई मैं इमूवेबल प्रॉपर्टी आपको दे सकता हूं, ये भी मुमकिन है। तो कोई एग्जिस्टिंग भी हो सकती है या फ्यूचर डेट भी हो सकती है, कोई ऐसी फ्यूचर में डेट जिसके लिए आप फ्यूचर में जाके एंटाइटल होंगे मुझसे मांगने के लिए, उस उधार को मांगने के लिए आप फ्यूचर में एंटाइटल होंगे। और the performance of an engagement, यह हो सकता है कि किसी इंगेजमेंट को, इंगेजमेंट को परफॉर्म करने की बात हुई हो कंसिडरेशन के लिए। इंगेजमेंट को परफॉर्म करने का क्या मतलब हुआ, देखिए इंगेजमेंट को यहां पे हम लोग लेते हैं, इसका मतलब हो जाएगा कॉन्ट्रैक्ट से।
तो अगर हम लोग इसको पढ़ें तो इसका मतलब हो जाएगा कि the performance of an the performance of a contract, कि किसी तरीके से एक कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करना भी हो सकता है, उसको भी Mortgage से सिक्योर किया जा सकता है। Which may give rise to a pecuniary liability, जिस तरीके से एक कॉन्ट्रैक्ट को तोड़ देने से एक पेक्यूनरी लायबिलिटी अराइज हो जाती है, तो वो हो सकता है एक परफॉर्मेंस ही हो किसी इंगेजमेंट या किसी कॉन्ट्रैक्ट को परफॉर्म करवाने के लिए। जैसे फॉर एग्जांपल हमने आपसे कुछ चावल, चावल जो होता है, चावल को हमने आपसे उधार लिया, क्योंकि चावल की भी एक वैल्यू है, जैसे पैसा लिया जाता है तो चावल भी उसी तरीके से उसको काउंट किया जाएगा। हमने आपसे कोई चावल लिया और आपको बदले में Mortgage के लिए कोई अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी दे दिया, तो ये जो सौदा होगा ये भी Mortgage होगा। यहाँ पे जो हमें, हम आपको चावल लौटाना है, ये क्या है, परफॉर्मेंस ऑफ एन एंगेजमेंट, ठीक है। The transferor is called a mortgagor. जो ट्रांसफरर होगा, सपोज that कि जो अपनी इमूवेबल प्रॉपर्टी को दे रहा है उसको बोलेंगे Mortgage, मॉर्गेजर। जो पैसा दे रहा है आप क्या होंगे, mortgagee. The transferee a mortgagee और the principal money and the interest of which the payment is secured for the time being are called mortgage money. और जो पैसा होगा उसको बोला जाएगा Mortgage मनी, और जो हमारा इंस्ट्रूमेंट होगा यानी जो लीगल डॉक्यूमेंट होगा जिसके ऊपर हमारा Mortgage का सौदा होगा उसको क्या बोलेंगे, Mortgage डीड, ठीक है।